नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक के सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आपके सामने कई कंपनियां दिख रही होंगी जिनका प्राइस मात्र पचहत्तर पैसा, इकतीस पैसा, चौवन पैसा, छियानवे पैसा, उनहत्तर पैसा, अड़तीस पैसा, नब्बे पैसा, नवासी पैसा, पैंतीस पैसा। मतलब कि हमारे पास आठ स्टॉक हैं और आठों स्टॉक के प्राइस कितना दिख रहा है आपको, मात्र पचहत्तर पैसे से लेकर के पैंतीस पैसे तक का स्टॉक आपके सामने दिख रहा है। तो क्या हमें इन सब स्टॉक को बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? सो फ्रेंड्स, आप लोग ढूंढ रहे हैं अगर पेनी स्टॉक जिनका प्राइस मात्र पैंतीस पैसे से लेकर के पचहत्तर पैसा हो, जिसका नाम ये हो, क्या हमें ये स्टॉक बाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? दोस्तों आपके लिए ये होमवर्क दे रहा हूं। जिस तरह से मैं फंडामेंटल देखता हूं आपको भी देखना है, क्या ये कंपनी जी एस एम लिस्ट में है, क्या इस कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग ठीक ठाक है, क्या ये कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट शो करती है कि नहीं करती है, ये आपके ऊपर है। ठीक है दोस्तों, इनको देखना, लेकिन मैं जिस स्टॉक को लेकर के आया हूं उसके ऊपर फोकस रखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक से एक स्टॉक इसके बाद देखने वाले हैं। सो बिना स्किप किए अगर आप इस वीडियो को देखते हैं दोस्तों तो आपको बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक आप आज मैं बताने वाला हूं। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। क्यों ज्वाइन करना है टेलीग्राम चैनल? फ्रेंड्स यहां पर मैं अपने लाइव लेवल्स देता हूं, लाइव लेवल्स के जितने कॉल्स होता है ना यहां पर मैं प्रोवाइड करता हूं। और विश्वास मानिए हम लोग इतना प्रॉफिट कमाते हैं, चाहे आप निफ्टी में बात काम कीजिए, चाहे आप बैंक निफ्टी में काम कीजिए, चाहे आप पेनी स्टॉक में, चाहे आप इंट्राडे में, चाहे आप शॉर्ट टर्म में, चाहे आप लॉन्ग टर्म में, चाहे लार्ज कैप, चाहे मिड कैप, चाहे स्मॉल कैप में काम कीजिए, सारे के सारे स्टॉक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पोस्ट करता हूं। तो बिना देर के हुए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। दोस्तों आइए अब बढ़ते हैं। सो जो कंपनी मैं लेकर के आया हूं, सबसे पहले इस कंपनी का एक बार नाम देखिए और यहां पर आपको दिख रहा होगा, हाँ यहां पर आपको नाम दिख रहा होगा, इस कंपनी का नाम है नीला स्पेस लिमिटेड। क्या इस कंपनी में हमें पैसे लगाना चाहिए? क्या इस कंपनी का फंडामेंटल ठीक ठाक है कि नहीं है? फंडामेंटल किस तरह सब, अब जो लोग इस वीडियो को नए देख रहे हैं, स्टार्टिंग में मैंने आठ स्टॉक बता दिया, अब मैं जिस तरह से फंडामेंटल बता रहा हूं उसी तरह से आपको फंडामेंटल देखना होगा। सो प्लीज स्किप मत करिएगा। सबसे पहले इस कंपनी में हमें यहां पर लास्ट वाले कॉलम पर अगर मैं आऊं तो यहां पर सीधा लिखा गया है कि stock not in A S M, G S M list and not a lot of promoter holding is pledged. मतलब बहुत सारे इसके प्रमोटर होल्डिंग प्लेज भी नहीं है, ना तो ये ए एस एम लिस्ट में और ना ही ये जी एस एम लिस्ट में है। तो दोस्तों जो लोग पहले आठ कंपनी को एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि अगर कोई भी कंपनी ए एस एम लिस्ट में है आप बाई कर सकते हैं, जी एस एम लिस्ट में है अगर कंपनी और अगर आप बाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप बाई मत कीजिए। अगर आप बाई करते हैं तो उसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड मत कीजिए, प्रॉफिट मिले प्रॉफिट, लॉस मिले लॉस, आपको लेकर के बाहर हो जाना है। As a bread and butter खाना है। सबसे पहले आपको ये चीज ध्यान देना है जी एस एम वाला। तो जो आठ कंपनी अगर आप एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं जी एस एम है, इग्नोर कर दीजिए। मुझे कमेंट बॉक्स में मत लिखिएगा कि आपने जी एस एम स्टॉक को डाल दिया, क्योंकि मैं आपको ये सारा कुछ यहां पर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले इस कंपनी को हम लोग देखेंगे अगर, तो इस कंपनी ने यहां पर देखिए एक वीक में इस कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। क्यों? क्योंकि मार्केट जिस तरह से गिर रही है इस कंपनी ने परफॉर्मेंस नहीं दिया। एक महीने की अगर बात करें तो एक महीने में भी नहीं दिया। एक ईयर की बात करें तो एक ईयर में इस कंपनी ने एक सौ उनतीस परसेंट तक का रिटर्न यहां पर आपको शो कर रहा है। क्यों शो कर रहा है, क्यों इस कंपनी ने एक सौ उनतीस परसेंट तक का रिटर्न दिया, चलिए इसको हम लोग आगे बढ़ करके देखते हैं। तो मैं आ जाता हूं सबसे पहले इस कंपनी के फंडामेंटल के ऊपर, और फंडामेंटल में सबसे पहले मुझे करना होगा यहां पर छोटा, ताकि आपको पूरा का पूरा पिक्चर सही से दिखे। तो थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं एकदम बहुत ज़्यादा छोटा नहीं, एक सौ दस, हाँ। तो यहां पर मैं आऊंगा सबसे पहले नीला स्पेस लिमिटेड इस कंपनी का नाम जैसा कि मैं बता दिया हूं। अब इस कंपनी का काम क्या है आप यहां पर देख सकते हैं, कहीं ना कहीं ये रियल एस्टेट इंडस्ट्रीज है और रियल एस्टेट के काम है। इस कंपनी का गुजरात एंड राजस्थान में सबसे बड़ा बिजनेस है और कहीं ना कहीं इस कंपनी में आप यहां पर देख सकते हैं डीमर्ज फ्रॉम the नीला। चलिए ठीक है, आप यहां पर अहमदाबाद हेडक्वार्टर है, ठीक है, तो इसको एक बार पढ़ लीजिएगा काम। हालांकि मोटा मोटी आपको बहुत कुछ समझने की कोशिश नहीं करना है, आपको ये देखना है रियल एस्टेट की कंपनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है, बस रियल एस्टेट में क्या कुछ होने वाला है। जिस तरह से बजट आया था तो बजट में रियल एस्टेट को लेकर के, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के बहुत ही बड़ा बयान आया था और बहुत ज़्यादा पैसे भी उसमें आए थे, तो ये चीज़ें हमें समझ में आ गई। अब दूसरा हमें देखना है कि किसी पेनी स्टॉक को जब हम एनालिसिस करने की कोशिश कर रहे हैं तो क्या उस पेनी स्टॉक में प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक है कि नहीं है। अगर प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक नहीं है, मतलब वो कंपनी अगर जीरो भी हो जाएगी तो किसको घाटा होगा, हम जैसे रिटेल इन्वेस्टरों का घाटा होगा। लेकिन जिस कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक मतलब आधे से ज्यादा है तो कंपनी का जो प्रमोटर होगा वो कभी भी अपने कंपनी को लॉस में नहीं आने देगा। वहीं अगर मार्केट कैप की बात करें तो एक सौ चौवन करोड़ कंपनी इसका जो है मार्केट कैप है, तो ये अपने आप में मजाक नहीं है। आप देखे होंगे एक एक इंच जमीन के लिए लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, तो यहां पर जब बात पैसे की आती है तो एक सौ चौवन करोड़ इस कंपनी में लगा हुआ है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इस कंपनी को तो समझने की कोशिश करते हैं कि क्या ये कंपनी इस भाव पर महंगी है या सस्ती है। तो यहां पर हम देखेंगे बुक वैल्यू। अगर आपने पीछे वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो बुक वैल्यू क्या होता है, तो सबसे पहले उसको देखिएगा, जिसमें मैंने डाला हुआ है क्या, फ्लावर नहीं फायर वाला स्टॉक मैंने डाला हुआ है, इसके पीछे जस्ट पीछे वाला, उसको आप देखेंगे तो बुक वैल्यू पूरा का पूरा आपको समझ में आ जाएगा। चलिए करंट प्राइस की बात करें अगर, तो करंट प्राइस कितना है, तीन रुपया नब्बे पैसा। तो कहीं ना कहीं ये अपने बुक वैल्यू से कितना भागी है, वन पॉइंट टू नाइन, मतलब सवा गुना भागी है। अब विश्वास मानिए अगर ये फिर दोबारा भागती है तो कितना बढ़िया प्रॉफिट देगी। ठीक है, यहां तक तो हम लोगों ने समझ लिया। बात करें प्लेजिंग, प्लेजिंग है नहीं इस कंपनी में। करंट एसेट्स की बात करें एक सौ छह करोड़ का करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज की बात करें तो लाइबिलिटीज इस कंपनी के पास है ही नहीं। वॉल्यूम देख सकते हैं आप कितना जबरदस्त वैल्यू। तो यहां तक हमें यह समझ में आ गया कि कंपनी का फंडामेंटल बहुत ही तगड़ा है। तो अब आते हैं इस कंपनी को यहां पर एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं चार्ट के ऊपर। सबसे पहले देखिए चार्ट के ऊपर आप ऐसे अंदाजी से एनालिसिस करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि जब तक आपको कंपनी का फंडामेंटल नहीं पता होगा आप चार्ट पर एनालिसिस करके कुछ भी हासिल नहीं कर पाओगे, उल्टा आप लॉस में हो जाओगे। तो दोस्तों यहां पर अगर हम लोग देखें तो इस जोन पे कहीं ना कहीं अटक करके रह गया है, ना तो इसके ऊपर निकल रहा है और ना ही इसके नीचे। मतलब तीन रुपया तीन रुपया संतानवे पैसा इसके पास एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, और वहीं सपोर्ट की बात करें तो तीन रुपया अंठावन पैसा इसके पास एक बहुत बड़ा सपोर्ट है। क्या होगा कि अगर हमने बाई किया और इस सपोर्ट को तोड़ दिया, अरे भाई अगर सपोर्ट तोड़ भी दिया तो इसके नीचे भी एक बहुत बड़ा डिमांड जोन यहां पर आएगा, और वो डिमांड जोन आप यहां पर देखेंगे, ये है डिमांड जोन। तो डिमांड जोन दो रुपया बानवे पैसा, अगर मोटा मोटी बात करें तो तीन रुपया इस कंपनी के पास डिमांड जोन। क्या हमें इस डिमांड जोन पर आने तक इंतजार करना चाहिए जिसका फंडामेंटल इतना तगड़ा है और कहीं ना कहीं बाइंग के लिए चांस भी दे रहा है, या हमें यहीं पर अगर सौ रुपये लगाने हैं तो पचास रुपये लगा करके बैठ जाना चाहिए? आपके ऊपर है, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि पचास रुपये लगाने हैं या सौ रुपया अभी लगा करके बैठ जाते हैं, भले वो अपनी डिमांड जोन पर आएगा तो सौ रुपया और हम लोग ऐड कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड, इसका फंडामेंटल बहुत तगड़ा। अगर ये कंपनी का बुक वैल्यू मोटा मोटी तीन रुपये मान करके चलें, अगर एक गुना भागती है तो कितना होना चाहिए, छः रुपया। दो गुना भागती है तो छः दूना बारह, और तीन गुना भागती है अगर तो छह तरीके अट्ठारह रुपया। मतलब अगर हमें दस या बारह रुपये भी मिल जाता है इस कंपनी में तो सोचिए बहुत तगड़ा प्रॉफिट हमें इस कंपनी से होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, अच्छा थोड़ा सा और कुछ देखने की जरूरत है क्या? चलिए इस कंपनी का बॉटम लाइन, टॉप लाइन, इसको भी मैं आपको समझा देता हूं कि कोई भी कंपनी का अगर आपको बॉटम लाइन देखना है, टॉप लाइन देखना है तो किस तरह से देखना है। उसके बाद से फिर चार पांच स्टॉक चार हाँ चार पांच स्टॉक और देख लेंगे जिसका फंडामेंटल बढ़िया होगा तो उसको आप भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा कि उसका फंडामेंटल ठीक है कि नहीं है, क्योंकि सब स्टॉक का फंडामेंटल बताऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी, और जब वीडियो बहुत बड़ी बनती है तो लोग, आपको पता ही है, कमेंट भी मुझे आते हैं सर आपकी वीडियो बहुत बड़ी बन जाती है। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि जब भी मैं फंडामेंटल देखूंगा तो आपको ऐसा नहीं है कि जो अच्छी चीज़ें हैं बता करके मैं सबसे पहले तो एडिट नहीं करता हूं मैं, जो जो लोग भी एडिट करते हैं वीडियो दोस्तों, आप देखेंगे उनके वीडियो में जो अच्छी चीज़ें होती हैं वही बताई जाती है, जो खराब चीज़ें होती हैं वो लोग छुपा देते हैं, जो लोग भी एडिट करते हैं। और मेरी वीडियो में ऐसा नहीं है, स्टार्टिंग से स्टार्ट करता हूँ, कहीं अगर गलत भी बोल देता हूँ तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं चाहता नहीं हूँ कि गलत हो, लेकिन अगर ऐसी गलती हो जाए तो उसके लिए भाई माफ़ी, लेकिन मैं कोई एडिटिंग नहीं होती है, जीरो कट वीडियो होती है दोस्तों। तो आपके सामने अच्छा या बुरा दोनों चीज़ें मैं दिखाता हूं। देखिए नीला स्पेस आपको यहां पर नाम दिख रहा होगा, मैं आता हूं नीचे फाइनेंशियल पे क्लिक करूंगा और रिजल्ट पे ऊपर आऊंगा तो रिजल्ट पे सबसे पहले कंपनी का टॉप लाइन और सबसे पहले कंपनी का बॉटम लाइन, उसके बाद से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन। अगर आपको ये तीन चीजें देखने आ गई तो आप इस share market के बादशाह हो। ये तीन चीजें, बाकी चीजें तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, अगर ये तीन चीजों को भी मिक्स करते हो तब आप share market के बेताज बादशाह हो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको यहां पर समझाने की कोशिश करता हूं कि टॉप लाइन क्या होता है। टॉप लाइन में ये जो टॉप दिख रहा है ना आपको, इसे हम लोग कहते हैं टॉप लाइन, मतलब टेक्निकली लैंग्वेज, या अगर आप टीवी पर या न्यूज में देखते हैं तो इस तरह से बताया जाता है कि टॉप लाइन क्या होता है। बात करें अगर बॉटम लाइन, तो बॉटम लाइन जो इसका नेट प्रॉफिट वाला कॉलम होता है इसको कहते हैं बॉटम लाइन। फ्रेंड्स अगर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन किसी भी कंपनी में बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर किसी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है, नेट प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है, भले यहां पर आपको रिवेन्यू कम हो, भले यहां पर प्रॉफिट कम हो, अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है तो अगली क्वार्टर में क्या होगा, उसका मोमेंटम बहुत तेजी से ऊपर चला जाएगा और आप ये देखोगे कि प्रॉफिट हुआ नहीं, कंपनी ऊपर क्यों जा रहा है। लेकिन आपको ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन सबसे पहले देखना ही होगा, नहीं देखेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि यार इस कंपनी का रिवेन्यू नहीं आ रहा है, सेल्स नहीं हो रहा है, लेकिन ये ऐसे भाग रहा है। मतलब रिवेन्यू और सेल्स मतलब पिछले क्वार्टर से ज्यादा हुआ नहीं, ऑलमोस्ट सेम है या हो सकता है उससे कम है, लेकिन फिर भी ये कंपनी भागी जा रही है। क्यों? क्योंकि आपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन नहीं देखा और नेट प्रॉफिट मार्जिन नहीं देखा। तो यहां पर हम लोग देखेंगे कि क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में इस कंपनी में बत्तीस पॉइंट छह ज़ीरो था, लेकिन इस क्वार्टर की बात करें नेट प्रॉफिट मार्जिन की, तो आप यहां पर देख सकते हैं पिछले क्वार्टर में तेरह पॉइंट छह सात था और यहां पर बाईस पॉइंट दो था। बात वो अलग है कि चार्ट पर आप देखेंगे, ठीक है एक मिनट, बात वो अलग है कि सॉरी <clears throat> यहाँ पर थोड़ा नेट कैसी हो रहा है क्या, नहीं ठीक है। तो बात वो अलग है कि आपको यहाँ पर दिसंबर वाला जो क्वार्टर है पिछले क्वार्टर से इसमें रिजल्ट ठीक ठाक नहीं दिया है, कम आया है, ये बात अलग है। लेकिन क्वार्टर रिजल्ट का क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार बीस में बारह करोड़, ग्यारह करोड़, उसके बाद एक करोड़, फिर दो करोड़, फिर अट्ठासी लाख।
तो अगले क्वार्टर में हो सकता है ये एक करोड़ हो जाए, अगले क्वार्टर में हो सकता है ये पांच करोड़ भी हो सकता है। तो जैसे ही होगा प्राइस ऑटोमेटिक ऊपर चला जाएगा। अब पेनी स्टॉक में आपको तीन महीना किसी भी स्टॉक में आप बाई किए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको इंतजार करना ही पड़ेगा, क्योंकि क्वार्टर के ऊपर भारी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनियां क्वार्टर के ऊपर भी ये करती हैं, डिपेंड रहती हैं कि, या हम जैसे इन्वेस्टर डिपेंड रहते हैं कि अगला क्वार्टर इसका अच्छा आएगा और प्राइस मोमेंटम चला जाएगा। तो ये तो पेनी स्टॉक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हम लोगों ने देख लिया। लेकिन ये क्वार्टर, अब दूसरा चीज आपको एनुअल ट्रेंड जो दिख रहा है ना, एनुअल ट्रेंड मतलब वार्षिक या सालाना जो रिजल्ट होता है, इसका भी आपको टॉप लाइन देखना होगा कंपनी का। और अगर हम बात करें बॉटम लाइन, तो बॉटम लाइन नेट प्रॉफिट यहां पर देखना होगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन में अगर आप देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कितना जबरदस्त है, है कि नहीं दोस्तों। वहीं नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें, I mean हाँ एन पी एम जिसको कहता है, कहते हैं एन पी एम, तो ये भी ठीक ठाक है, मतलब पिछले से थोड़ा कम है, लेकिन आपको यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पिछले से बहुत जबरदस्त है। फंडामेंटल तगड़ा है, कोई डाउट नहीं है क्वार्टर रिजल्ट के ऊपर। तो आपने बोला हुआ था कि नीला स्पेस का मतलब अपने ही सब्सक्राइबर किसी ने बोले हुए थे, तो मैं आपको पूरा का पूरा फंडामेंटल बता दिया। अब फंडामेंटल में आपको क्या देखना होता है, इसी तरह से अगर आप देखेंगे किसी भी कंपनी को, ऐसा नहीं है कि ये पेनी स्टॉक है तो अलग तरीके से देखा जाएगा, कोई फंडामेंटल स्ट्रांग कंपनी तो उसको अलग तरीके से देखा जाएगा, बिल्कुल नहीं, सारा का सारा यही रूल्स है दोस्तों। और भी चीजें हैं मैं आपको बताते चलता चला जाऊंगा। तो अब आते हैं कुछ ऐसी कंपनियां जो इस गिरते हुए मार्केट में बहुत तेजी से भाग रही हैं, उनको मैं आपके सामने लेकर के आऊंगा, फटाफट देख लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, इन सिंबल लेवल लगा देता हूँ और बैकग्राउंड में यहाँ पर चालीस, ठीक है, ताकि आपको दिखता चला जाए उन कंपनियों के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको फ्यूचर मार्केट नेटवर्क लिमिटेड की बात करूं तो ये ऐसी कंपनी है जो अमेजॉन और रिलायंस के बीच में फंस करके रह गई थी और कहीं ना कहीं अब इस कंपनी में देखिएगा दोस्तों एक ब्रेकआउट होने वाला है जिसका शॉर्ट नाम है एफ एम एन एल। और जिस दिन इस लेवल को ब्रेक करता है, मतलब वो लेवल होगा दस रुपया सैंतालीस पैसा, तो आपको एक अच्छा खासा ऊपर की साइड में प्रॉफिट दे सकता है। दूसरा आ, दूसरे स्टॉक की बात करें तो एक ऐसी कंपनी है जो दारू बनाती है, ठीक है, और दारू बनाने वाले पेनी स्टॉक दोस्तों अगर आप ढूंढेंगे तो मिलेगा नहीं, तो मैंने ढूंढ करके आपके लिए लेकर लेकर के आया है। तो इस कंपनी का नाम आर के डी एल रवि कुमार, ठीक है, आ, इस कंपनी का नाम एक मिनट थोड़ा सा बता देता हूं आपको।
हाँ, तो इस कंपनी का नाम है Rami Kumar distilleries limited, R K D L. इसका शॉर्ट में आप ढूंढेंगे मिल जाएगा। और कहीं ना कहीं ये कंपनी में कई दिनों से, ऑलमोस्ट एक हफ्ते से एक अच्छा खासा मोमेंटम होता चला जा रहा है। तो आपको यहां पर ध्यान देना है कि बाई करना है कि नहीं करना है। ग्यारह रुपये तिरसठ पैसे के पास एक बहुत, ग्यारह या बारह रुपये मान करके चलो, बारह रुपये के पास एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। बारह अगर क्रॉस करता है तो फ्रेंड्स इसका भी फंडामेंटल बहुत ही तगड़ा है। आगे आने वाले दिनों में एक आपको कम से कम उन्नीस रुपये बीस रुपये तक का टारगेट के लिए लेकर के जा सकते हैं। इस कंपनी के ऊपर बिल्कुल फोकस रखिएगा, क्योंकि जिस तरह से मोमेंटम हो रहा है बहुत ही तगड़ा मोमेंटम आगे आने वाले दिनों में दे सकता है। उसके बाद से दोस्तों चलिए ठीक है, इतना स्टॉक मतलब स्टार्टिंग के आठ, उसके बाद से नीला स्पेस नौ और दो, मतलब दस बारह स्टॉक हो गए फ्रेंड्स। इतना आज के लिए काफ़ी है। वीडियो कैसी अच्छी कैसी लगी दोस्तों एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा जाते जाते। जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मल्टीबैगर स्टॉक्स के साथ।